नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Amit Anku पर। तो दोस्तों, आज मैं आपके लेके आया हूँ जीके सेक्शन, जिसका पोस्ट कोड है 832 और ये एग्ज़ाम है कुक का। तो चलिए शुरू करते हैं इसके, इसका जीके सेक्शन। तो फ्रेंड्स, जितने भी मैं आपको आंसर बताऊंगा ये आंसर होंगे प्रोविजनल answer key के अकॉर्डिंग। तो बात करें हम इस एग्ज़ाम की, तो एग्ज़ाम हुआ था 17 फरवरी 2021 को। तो पहला क्वेश्चन है, sex ratio of Himachal Pradesh as per census 2011 is. तो जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश का लिंगानुपात कितना है? तो इसका जो आंसर आएगा ऑप्शन डी 972। नेक्स्ट क्वेश्चन है, total area under forest in Himachal Pradesh is. तो हिमाचल प्रदेश में वनों का कुल क्षेत्र कितना है? तो इसका जो आंसर आएगा ऑप्शन ए सैंतीस हज़ार तैंतीस किलोमीटर स्क्वायर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, next question 123, which is the smallest district area wise of Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश का सबसे छोटा जिला क्षेत्र अनुसार कौन सा है? तो option B Hamirpur. Next question की बात करें हम, नेक्स्ट क्वेश्चन है, Deoli in Himachal Pradesh is famous for which of the following. तो देओली किसके लिए प्रसिद्ध है? तो मत्स्य पालन के लिए, फिश फॉर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुलभूषण उपमन्यु एक सुप्रसिद्ध व्यक्तित्व हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित है? तो इसका जो आंसर दिया गया है answer key में option A Chamba. Next question है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में गसोता मेला मनाया जाता है? तो Gasota fair is celebrated in which district of Himachal Pradesh. इसका जो आंसर है option D Hamirpur. Next question है, Hathali Khad is a tributary of which river of Himachal Pradesh. तो हथाली खड्ड हिमाचल प्रदेश की किस नदी की सहायक नदी है? Option A Beas. Next question है, Losar festival is celebrated in which district of Himachal Pradesh. तो लोसर त्यौहार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? Option C Kinnaur. Next question है, Siraj valley is located in which district of Himachal Pradesh. तो सिराज घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो प्रोविजनल answer key के अकॉर्डिंग जो आंसर दिया है ऑप्शन बी कुल्लू, लेकिन इसमें थोड़ा डाउट है मंडी और कुल्लू में। तो जिसको, जिसको इसका आंसर, राइट आंसर पता है वो कमेंट बॉक्स में बता सकता है कि सिराज घाटी कहाँ पे है, मंडी में है या कुल्लू में है। लेकिन प्रोविजनल answer key के अकॉर्डिंग जो आंसर है कुल्लू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मसरूर शैल उत्कीर्ण मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो मसरूर रॉक का टेम्पल कहाँ पे है? तो ये है कांगड़ा में, option C Kangra. Next question है, डॉक्टर वाई एस परमार उद्यान एवं वानिकी विश्वविद्यालय हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर स्थित है? तो doctor Y S Parmar university of horticulture and forestry कहाँ पे है? ये नौणी में, ऑप्शन ए करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, old name of Nalagarh was, तो नालागढ़ का पुराना नाम क्या है? तो इसका जो आंसर है ऑप्शन ए हिंडूर। और बात करें हम कहलूर, तो कहलूर किसका नाम है? बिलासपुर का। और बनेड़ किसका है? बनेड़ ये है सुंदरनगर का। और किरग्राम है बैजनाथ का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Shimla municipal committee was established in which year? तो शिमला म्यूनिसिपल कमेटी की स्थापना किस वर्ष हुई? तो इसका जो आंसर दिया गया है ऑप्शन बी 1852 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोद निषेध विधि के अंतर्गत लॉर्ड डलहौजी ने किस राजसी राज्य का अधिमेलन किया? तो इसका जो आंसर है option A Baghat. Next question है, चंबा नगर की स्थापना किसने की? तो चंबा नगर की स्थापना की है साहिल बर्मन ने। ऑप्शन सी करेक्ट है। फ्रेंड्स ये थे हिमाचल जीके के कुछ क्वेश्चंस। तो नेक्स्ट जो हैं हमारे पास करंट अफेयर्स। तो यूरोपियन यूनियन ने हाल ही में किस वर्ष तक कार्बन उत्सर्जन को पूर्ण रूप से ख़त्म करने का लक्ष्य निर्धारित किया है? तो 136 का है ऑप्शन सी 2050। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईसीएमआर द्वारा अनुशंसित निम्न लागत कोविड नाइन्टीन परीक्षण इकाई कोविरैप को किस संस्था ने विकसित किया? तो 137 का जो है option B IIT Kharagpur. Next question है, बेपी कोलंबो जो हाल ही में सुर्खियों में था वह किस ग्रह के अन्वेषण के लिए प्रक्षेपित अवकाशयान है? तो इसका जो आंसर है आकाशयान है 138 option C Mercury. Next question है, प्रधानमंत्री ने हाल ही में किस व्यक्ति के मान में सौ रुपये का सिक्का संस्मारक के रूप में जारी किया है? तो 139 का है option A Vijay Raje Scindia. Next question है, किस देश के मंत्रिमंडल ने हाल ही में बलात्कार के मामलों में देहांत दंड की उच्चतम दंड के रूप में शामिल करने वाले कानून को अनुमोदित किया? तो 140 का है ऑप्शन सी बांग्लादेश। और फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है रीजनिंग के, तो मैं डायरेक्टली आपको इसके आंसर बताता हूँ। तो 141 का जो आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 142, 142 का जो आंसर है option B. Next question 143, इसका जो आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है 144, तो 144 का जो आंसर है option B. Next question 145, तो 145 का जो आंसर है option D. Next question Indian history, तो वेद शब्द से क्या तात्पर्य है? तो वेद शब्द से क्या तात्पर्य है 146 का है ऑप्शन डी ज्ञान।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका जो आंसर है ऑप्शन बी लुम्बिनी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अकबर किस आयु में सम्राट बना? तो ये रिपीटेड क्वेश्चन है, ऊपर वाला भी रिपीटेड क्वेश्चन है और ये नीचे वाला भी। अकबर किस आयु में सम्राट बना? तो 148 का आंसर है ऑप्शन ए तेरह वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकाल तख्त किसने बनवाया था? तो 149 का है option C Guru Hargobind. Next question है, इंडियन सिविल सर्विसेज में चयनित प्रथम भारतीय कौन था? तो इसका जो आंसर है 150 का option D Satyendra Nath Tagore. Next question है, ये भी काफ़ी ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है, कौन सा संसद का ऊपरी सदन है? तो 151 का है option C Rajya Sabha. Next question है 152, हमारे संविधान में आर्थिक नियोजन इसमें है। तो 152 का जो आंसर है ऑप्शन सी समवर्ती सूची। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन था? तो 153 का है option D Sardar Vallabh Bhai Patel. Next question Indian geography, which planet is called evening star? तो किस ग्रह को सांध्य तारा कहते हैं, शाम का तारा? तो 154 का है ऑप्शन सी शुक्र को, यानी कि वीनस को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the largest ocean? तो संसार सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो 155 का है ऑप्शन ए प्रशांत महासागर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम, कौन सा भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश अंतर्राष्ट्रीय भूमि साझा नहीं करता? तो विच इंडियन स्टेट या UT does not share international land border? तो 156 का है option D Madhya Pradesh. Next question है, किस क्षेत्र में अभी भी स्थानांतरित कृषि प्रवर्तमान है? तो 157 का है ऑप्शन डी इन सभी जगह, यानी कि मिजोरम में भी, नागालैंड और मणिपुर में भी। नेक्स्ट क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन, खेतड़ी प्रसिद्ध है। तो 158 का जो आंसर दिया गया है ऑप्शन सी तांबे के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, कीमत यंत्रावली इसका लक्षण है। तो price mechanism is a feature of 159 का जो आंसर है ऑप्शन ए पूंजीवादी व्यवस्था। Next question, bile is secreted by, तो 160 का है, 160 का आपका आएगा option B liver. Next question है, the sky appears to an astronaut, तो अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा दिखाई देता है? तो इसका जो आंसर है ऑप्शन बी ब्लैक, यानी कि काला। Next question, fuse wire is made of an alloy of, तो 162 का है option A tin and lead. Next question है इंग्लिश के, तो 163 का जो आंसर है option A Next question 164, 164 का आंसर है option D. Next question 165, 165 का है one word substitution, one who can not die. तो 165 का है option B immortal. Next question 166, that rule is applicable dash everyone. तो 166 का है option C to everyone. Next question Hindi के क्वेश्चंस हैं। तो पहला है शुद्ध शब्द क्या है? तो 167 का जो आंसर है ऑप्शन बी साहित्यिक। नेक्स्ट क्वेश्चन 168, निर्धन का संधि विच्छेद क्या है? 168 का है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है 169, नरसिंह में समास कौन सा है? तो वन स-, अ, 169 का है आपका ऑप्शन बी तत्पुरुष। और नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्ष, वर्ष का विशेषण क्या है? तो 170 का है ऑप्शन डी यानी कि वार्षिक। तो वर्ष का विशेषण है वार्षिक। तो फ्रेंड्स ये था जीके सेक्शन cook का, जिसका पोस्ट कोड है 832।